हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे कि किस तरह से calculator ko mannually टर्न ऑफ किया जाए। देखिए, different companies डिफरेंट की कॉम्बिनेशंस देती हैं। मेरे पास एक calculator है Oreva और इसका मॉडल है OR-400। तो हम इस कंपनी के calculator को टर्न ऑफ करना सीखेंगे। सबसे पहले मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। तो ये मैंने इसको ऑन कर लिया है और इसमें हम चाहें तो कोई भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, जैसे 45 प्लस ट्वेंटी ट्वेंटी तो 65, ठीक है ना। तो मतलब ये ठीक तरह से काम कर रहा है एंड मैंने इसको क्लियर कर दिया। अभी मुझे इसे काम करने के बाद टर्न ऑफ करना है। तो टर्न ऑफ करने के लिए जो की कॉम्बिनेशन है वो क्या है, सबसे पहले आप प्रेस करेंगे ऑन ऑफ वाला जो की है, वन टाइम उसको प्रेस करेंगे, उसके बाद सेवन एट नाइन इनको एक साथ प्रेस करके होल्ड कर लेंगे और उसके बाद ऑन ऑफ वाले की को पाँच सेकंड के लिए प्रेस करेंगे। पाँच सेकंड के बाद ओके, पाँच सेकंड के बाद जब आप छोड़ेंगे तो आप देखिए कि ये क्लियर, ये ऑफ हो चुका है। ये जो calculator है ये टर्न ऑफ हो चुका है और अब ये कोई भी वर्क नहीं करेगा। थैंक यू. अगर आपको मेरा video पसंद आया है तो इसे लाइक भी करें, शेयर भी करें और, और इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए कमेंट में हमें बताएं, हम आपको वो video बिल्कुल प्रोवाइड कराएंगे। Thank you, have a nice day.